बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम PSY 406 का lecture No 24 discuss करने जा रहे हैं, कम्प्लेक्स कॉग्निटिव प्रोसेसेस पार्ट 3। तो इसमें हम लर्निंग प्रोसेसेस को डिस्कस करेंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग सी एग्जांपल उन्होंने आपके लिए यहाँ पे रखी हुई है कि we learn every day, हम हर रोज़ ही लर्न करते हैं, सीखते हैं। It is not just something we do in school. सिर्फ ये नहीं होता कि हम फॉर्मल तरीके से या स्कूल में कुछ सीखेंगे तो वही लर्निंग है। हम एवरी टाइम, हर लम्हा कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं। What you learn as a young person in school, आपने स्कूल में एज अ यंग पर्सन यानी कि एक स्टूडेंट के तौर पे, एक बच्चे के तौर पे जो कुछ सीखा होगा, प्रोबेबली फॉरगॉटन it, शायद आप उसको भूल गए होंगे कि मतलब एग्जैक्ट तो आपको कुछ भी नहीं याद कि आपने फाइव क्लास में क्या किया था या सिक्स क्लास में क्या क्या पढ़ा था, क्या याद किया था। लेकिन डज that mean that, क्या इसका ये मतलब है कि प्रीवियस जो भी आपने पढ़ा था वो सब आपका वेस्ट चला गया है? On the surface it appears to be so. अब देखें, यानी एग्जाम्पल तो यही है ना कि जो चीज़ आपने स्कूल लेवल में पढ़ी या किसी और लेवल में पढ़ी, अब आपको वो एग्जैक्ट याद नहीं, तो इसका क्या मतलब कि वो आपका भूल गया है। एक्चुअली में it's not true, ये सही नहीं है जो नज़र आ रहा है हमें कि ये भूल गया है। एक्चुअली में हम अपने लर्निंग प्रोसेस को ट्रांसफ़र करते रहते हैं। तो इसमें अब जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो ये है कि लर्निंग इज़ नेवर वेस्टेड, कि जब भी कुछ आप पढ़ते हैं, सीखते हैं, वो वेस्ट नहीं जाता, एज it is transferred, क्योंकि वो ट्रांसफ़र होता है। For now we know that whatever something previously learned, कि अब हमें पता है कि जो चीज़ हमने पहले याद की थी, इन्फ्लुएंसेस our current learning, वो हमारे अभी मौजूदा के लर्निंग स्टडी पे इन्फ्लुएंस करती है। जस्ट आप एग्जांपल ले लें कि आप जैसे यहीं पे आप अपने हैंडआउट्स को रीड कर रहे हैं, तो किसी क्लास में आपने इन वर्ड्स के मीनिंग याद किए होंगे, जैसे प्रीवियस है या लर्नड है या इन्फ्लुएंस है, तो आ, अब आपको ये नहीं याद आपने कहाँ पे किए थे, किस बुक से किए थे, क्या किया था, लेकिन आपके माइंड में है कि प्रीवियस का मतलब क्या होता है, पिछला होता है, लर्न का मतलब क्या होता है, इन्फ्लुएंस का मतलब क्या होता है। तो ये क्या चीज़ है, ट्रांसफर्ड है ये। फॉर एग्जांपल, अब यहाँ पे उसने आपको एग्जांपल दी है कि एक स्टूडेंट जो है वो मैथमेटिकल प्रिंसिपल को, यानी मैथ के किसी फार्मूला को या किसी प्रिंसिपल को मैथ में करता है, जबकि वो उसको अप्लाई जाके फ़िज़िक्स में या कहीं और करता है। एक राइडर जो है वो बाईसाइकिल राइड करता है, फिर वो बाइक राइड करता है, मोटर बाइक, तो उसमें जो बेसिक चीज़ यूज़ हो रही है वो उसकी वही लर्निंग है जो उसने पहले बाइक में सीखी थी, फिर उसने वही चीज़ मोटर बाइक पे अप्लाई की। तो इसको आपने एक दफ़ा रीड कर लेना, इसमें और कोई ऐसी बात नहीं है। नेक्स्ट आ जाते हैं, तो इसमें ये आ जाता है कि हाइंड्रेंस इन लर्निंग प्रोसेस, कि लर्निंग प्रोसेस तो ठीक है वो कंटिन्यूसली होता है, एवरी टाइम होता है, लेकिन उसमें कुछ हाइंड्रेंस, हाइंड्रेंस का मतलब रुकावट आ जाती है, ठीक है, बहुत सारी रुकावटें होती हैं ऐसी, तो वो हाइंड्रेंस क्या है लर्निंग प्रोसेस की, उसको हमने इसमें डिस्कस करना है।
This fact should keep, keep in mind that transfer of learning does not always facilitates present learning in view of the past learning. ये जो फैक्ट है ये हमेशा माइंड में रखना चाहिए कि जो ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग है वो हमेशा जो है वो फैसिलिटेट नहीं करता। समटाइम जो पास्ट में आपने पढ़ा होता है वो आगे फ्यूचर में जाकर ट्रांसफ़र नहीं हो रहा होता, लेकिन वो ये नहीं है कि वो ट्रांसफ़र हो नहीं रहा होता, उसकी कोई वजह होती है, कोई रुकावट उसमें आ जाती है, कोई हाइंड्रेंस आ जाती है। The transfer can both facilitate as well as hinder, कि या तो वो फैसिलिटेट करेगी कि आगे लर्निंग को, या फिर वो हाइंडर करेगी, रुकावट डालेगी। तो transfer can be hindered by two important factors. अब शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है कि किन फैक्टर्स से ये हाइंडर हो जा, हो जाती है, तो दो इसके इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, functional fixedness and response set. अब पढ़ लेते हैं हम फंक्शनल फिक्स्डनेस क्या है जी। Learning is hindered when the learner does not consider unconventional uses for material at hand, कि जब लर्नर मेंटली तौर पे कन्वेंशनली तैयार नहीं होता किसी चीज़ को अपने हाथ से करने के लिए, तो फंक्शनल फिक्सनेस के वो जैसे हम एक चीज़ फिक्स करके रख लेते हैं कि हमें ये चीज़ फ़लाँ क्लास में भी नहीं आई थी और अब भी नहीं आएगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं, जैसे कोई थ्योरम ऐसा हो तो वो नहीं करते या इस तरह की चीज़ें कि हमें तो ये तब भी नहीं किया था, हमें तो वो समझ ही नहीं आती तो अभी भी नहीं आएगी। तो functional fixedness is the inability of person, ये पर्सन की इनेबिलिटी हो सकती है, और a learner to use tool, या फिर वो टूल्स या ऑब्जेक्ट्स इनको यूज़ करना है उसका एक मॉरल तरीके से वो उसको यूज़ नहीं कर पाता। It is a lack of flexibility in using tools of learning, कि एक्चुअली में किसी चीज़ को इस्तेमाल करने या अप्लाई करने में वो शाइनेस आ जाती है या कमी आ जाती है, हम वो चीज़ ट्राई करने की कोशिश ही नहीं करते। तो इस तरह की हम कहते हैं हाइंड्रेंस को functional fixedness. Next response set क्या है, तो response set on the other hand is the rigidity of response. ये भी uh, मतलब कह लो कि एक सख्तपन हो जाता है रिस्पॉन्स का। वही बात जो प्रीवियस हमने कही है कि वहाँ पे हम ये सोच के रख लेते हैं कि ये हमसे होता ही नहीं है या हम नहीं कर सकते, यहाँ पे हम ये चीज़ कर भी ले ला सकते हैं कि यहाँ पे हमारा एक रिस्पॉन्स ही रिजिड हो जाएगा कि नहीं जी मुमकिन ही नहीं है। It is the tendency to response in a familiar way, कि एक ही मतलब टेंडेंसी जो एक ही तरीके से रिस्पॉन्स दे, बार बार एक ही तरह का response they. If a person consumes to react and response in the old, के पहले जो वो कैसे करता था वो अब भी वैसे ही रिस्पॉन्स शो करेगा, तो इसको कहते हैं रिस्पॉन्स सेट हाइंड्रेंस। अब नेक्स्ट आ जाते हैं some psychologist distinguish between two levels और काइंड्स ऑफ ट्रांसफ़र। अब ट्रांसफ़र की हमने चूँकि स्टार्ट में बात की थी, तो उसको हम कंटिन्यू करेंगे कि कुछ साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो डिस्टिंग्विश करते हैं दो तरह के लेवल्स या ट्रांसफ़र के काइंड को। तो लो रोड ट्रांसफ़र है एंड हाई रोड ट्रांसफ़र है, इसमें डिफरेंस भी आ सकता है, इसको प्रिपेयर ज़रूर कीजिएगा। लो रोड ट्रांसफ़र क्या है? Is the spontaneous. Spontaneous का आपको पता है खुद ब खुद जो चीज़ हो रही होती है, ऑटोमेटिकली जो हो रही होती है, transfer of highly practised skill with need और no need for reflection और थिंकिंग इन द ट्रांसफ़र। कि यहाँ पे सम टाइम कोई ज़रूरत ही नहीं होती है रिफ्लेक्शन थिंकिंग की, या सम टाइम थोड़ी बहुत हो भी सकती है, यानी कि खुद ब खुद जो चीज़ ट्रांसफ़र हो रही है लर्निंग प्रोसेस में, जो मतलब जैसे अब आपने बचपन में एबीसी सीखी थी तो वो खुद ब खुद ही ट्रांसफ़र हो रही है, अब दोबारा कौन सा आप उसको रिवाइज़ करते हैं। तो you can learn to drive a car, now you transfer that learning to driving a truck. अब आप एक चीज़ आपने सीखी, you have learn कि आपको कार ड्राइव करनी आती है, तो आप वही चीज़ यूज़ करोगे ट्रक में, कि आप उसको दोबारा तो कोई नहीं सीखोगे, जिसको आती है वो उसको वैसे ही करेगा। Hardly any reflection on your part, या फिर सम टाइम आपको थोड़ा बहुत उसका इंस्ट्रक्शन लेनी पड़ेगी, लेकिन एग्जैक्टली आपको मेथड आता होगा। नेक्स्ट जो है वो हाई रोड ट्रांसफ़र है कि this is an acquisition of knowledge in one field, के एक तरफ से आप एक फील्ड से नॉलेज एक्वायर करते हो, then drawing और abstracting knowledge and then using that abstracted now in a different situation, कि एक कंडीशन में एक तरफ से आप वो चीज़ सीखते हो और उसको किसी दूसरी सिचुएशन में अप्लाई करते हो। For example, you have learn to deal with children at home and you, uh, use some of that knowledge to deal with children as a nursery class teacher. या आपने घर में, मतलब आपके घर में कुछ बच्चे हैं, कोई आपके, उम, छोटे बहन भाई, कज़न्स, कोई भी हैं आपके बच्चे, तो उन बच्चों को अगर आप, अ, संभालते हैं या उनको डील करने की कोशिश करते हैं कि जब वो लड़ाई करते हैं या कुछ करते हैं तो आप उनको मैनेज कर लेते हो, तो आप वही नॉलेज अप्लाई करोगे जब ए-, आप एज अ टीचर एक क्लास में होंगे, नर्सरी क्लास में, किसी छोटी क्लास के बच्चों के पास होंगे आप, तो आप उसको यूज़ करोगे। तो इसको कहते हैं high road transfer. Obviously you can not use all the knowledge gained at house. Exactly आप वैसे नहीं करोगे जैसे आपने घर में किया होगा, क्योंकि वहाँ पे आपने, उम, अ, अ, मतलब कह लो कि किसी भी तरह से आप कर सकते हैं, लेकिन स्कूल में तो आपको फॉर्मली रहना पड़ेगा। But only the derived abstracted knowledge, लेकिन कुछ स्पेसिफिक नॉलेज आप यहाँ अप्लाई करोगे। उसके बाद जी ओवर लर्निंग क्या होता है? It is another important method of learning and retaining, कि बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है ये ओवर लर्निंग का। Over learning is practising a skill beyond, एक स्किल आपको आती है आप उसको और प्रैक्टिस करो over and above the point of mastery, कि आप उसमें मास्टर हो उसके बावजूद आप उसको इतना प्रैक्टिस करते हो कि आप उस लेवल से भी बढ़ गए हो, तो फिर उसको हम कहेंगे over learning. Research shows that over learning helps the learners in two important ways. Firstly, it helps to retrieve information, के इंफॉर्मेशन को बार बार दोहराने में उसको, अ, हेल्प करते हैं। And secondly, this revival process becomes way एफिशिएंट एंड क्विक, बहुत ही एफिशिएंट हो जाता है। फिर एक टाइम आता है वो चीज़ बगैर आप देखे ही कर सकते हैं, जैसे टाइपिंग है तो आप वैसे सीख लेंगे तो आप बार बार उसकी प्रैक्टिस करेंगे तो फिर आपको कीवर्ड्स को देखने की ज़रूरत ही नहीं होगी। So over learning, learning beyond mastery level is another way of efficient and quick retrieval. I hope आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के साथ आपके साथ मिलेंगे। Thanks for watching, please subscribe to my channel.